Gender, male, female. इस प्ले में मेल या Female characters का किस तरीके से क्या रोल रहा है उसका हम थोड़ा अध्ययन करते हैं यहाँ पे। Male and female characters that play important roles in the story, वो सारे मेल और Female characters जो इस प्ले में इम्पोर्टेंट रोल अदा करते हैं। तो here is a breakdown of their traits and actions, उनकी प्रवृत्तियाँ, उनके एक्शंस, उनको थोड़ा सा हम पॉइंट वाइज स्टडी करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Antonio की। Antonio एक वेल्थी merchant है who is sad and melancholy at the beginning of the play. Play की शुरुआत में हम देखते हैं वो काफ़ी उदास है और प्ले के दौरान भी उदास रहता है। ही जेनरस, वो काफ़ी उदार भी है, and lends money to his friend Bassanio, अपने दोस्त Bassanio की मदद करता है उसको पैसे उधार दिलवा कर, क्योंकि उस वक्त उसके पास नहीं थे जब उसके फ्रेंड Bassanio को चाहिए थे। But ends up in debt to Shylock, और वो पैसे Shylock से लेके देता है और वो इस तरीके से Antonio Shylock का ऋणी हो जाता है। He is brave and willing to sacrifice himself to save his friend's life, और ये अपने फ्रेंड की लाइफ की को सेव करने के लिए या उसकी मदद करने के लिए किसी भी तरीके से वो किसी भी लिमिट को क्रॉस कर सकता है। तो हम कह सकते हैं कि Antonio काफ़ी ब्रेव भी है और वो अपनी लाइफ को भी सेक्रीफाइस करने के लिए हमेशा तत्पर रहता है अपने दोस्त Bassanio के लिए। आगे हम बात करते हैं Bassanio की। Bassanio एक यंग वेनिशियन नोबलमैन है, Venice का रहने वाला एक भद्र पुरुष, who is in love with Portia, जो Portia से प्यार करता है। He borrows money from Antonio to woo her. Portia से शादी करने के लिए वो Antonio से पैसे लेता है जो कि Antonio के पास नहीं थे, वो अपनी दोस्ती की वजह से Shylock से लेके Bassanio को देता है। And chooses the lead casket, और Bassanio Portia से शादी करने के लिए जो कंडीशन थी कि सही कास्केट का चूज करना था, और वो लेड कास्केट सही कास्केट थी, और Bassanio जो है लेड कास्केट को चूज करता है to win her hand, means Portia को जीतने के लिए। He is kind hearted, Bassanio जो है अच्छे दिल का है, but can be impulsive and careless with money, और जहाँ तक पैसे के मामले में वो काफ़ी आवेगी है, अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता, थोड़ा सा लापरवाह है, केयरलेस है, इस तरीके का कैरेक्टर है Bassanio का। Shylock और Jewish moneylender, ये एक यहूदी मनी लेंडर है, who is often treated poorly by the Christian characters in the play. Play के क्रिश्चियन कैरेक्टर्स के द्वारा उसके साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। He lends money to Antonio, Shylock जो है Antonio को पैसे उधार पे देता है, but insist on the pound of flesh penalty, वो एक कंडीशन भी लगाता है जब पैसे उसको उधार पे देता है, अगर टाइम पे पैसे वापस नहीं किए तो one pound of flesh Antonio को देना होगा if the loan is not repaid, अगर वो टाइम पे रीपे नहीं किया जाता। He is cunning and vengeful, तो हम देखते हैं Shylock को एक चुस्त चालाक और बदले की भावना या प्रतिशोध की भावना रखता है, but also has moments of vulnerability and sympathy. तो इस तरीके की स्थिति उसकी बना दी गई है, शायद इस कारण से वो इस तरीके से बिहेव करता है। और दूसरा उसके प्रति हमारे मन में सिंपथी भी होती है, सहानुभूति, क्योंकि कई बार उसके साथ मिसट्रीटमेंट होता है जिसमें उसका कोई फॉल्ट भी नहीं होता। आगे हम बात करते हैं ग्रेशियानो की। तो फ्रेंड ऑफ Bassanio, Bassanio का फास्ट फ्रेंड है, who is in love with Nerissa, जो नेरिसा से प्यार करता है। He is jovial and talkative, वो काफ़ी मजाकिया भी है और बातूनी भी है। Often providing comic relief in the play, और प्ले में काफ़ी राहत मिलती है ग्रेशियानो के रोल से, इसके डायलॉग से। लॉन्सलॉट ए क्लाउनिश सर्वेंट, नौकर है और जो काफ़ी मजाकिया है, who works for both Shylock and Bassanio. पहले तो Shylock के यहाँ काम करता है, फिर Bassanio के यहाँ। He struggles with a crisis of conscience, अपनी अंतरात्मा को लेके ये स्ट्रगल करता रहता है, भाई क्या काम करना चाहिए, क्या उचित होगा, क्या नहीं होगा। As he debates whether to stay with his cruel master, तो वो डिबेट करता रहता है क्या उसे अपने मास्टर Shylock के यहाँ काम करते रहना चाहिए जो कि वास्तव में काफ़ी क्रूअल है, और इसकी नौकरी छोड़ के स्विच टू Bassanio सर्विस, जब Bassanio एक बहुत अच्छा व्यक्ति है तो उसके यहाँ नौकरी करनी चाहिए। तो इस तरीके का कैरेक्टर है लॉन्सलॉट। और अब हम बात करते हैं फीमेल कैरेक्टर्स की, और फीमेल कैरेक्टर्स में सबसे पहले बात करते हैं Portia की। तो Portia जो है a wealthy heiress who is sought after by many suitors, वो काफ़ी अमीर उत्तराधिकारी है और उससे शादी करने की इच्छा काफ़ी लोग रखते हैं, काफ़ी प्रेमी, काफ़ी ऐसे व्यक्ति जो उससे शादी की चाह रखते हैं वो आते हैं। She is intelligent, Portia काफ़ी इंटेलिजेंट भी है, एंड रिसोर्सफुल, साधन संपन्न। यूजिंग हर विट, वो अपनी हाजिर जवाबी का इस्तेमाल करती है, एंड लीगल नॉलेज और कानूनी ज्ञान to save Antonio's life, Antonio की लाइफ को सेव करने के लिए। She is also compassionate, वो काफ़ी करुणामयी भी है, फॉरगिविंग, माफ़ कर देने वाली है, and deeply in love with Bassanio, और Bassanio से खूब प्यार करती है। और नेरिसा, नेरिसा जो है Portia की मेड एंड कॉन्फिडेंट है, मीन्स उसकी हेल्पर भी है, दोस्त भी है, विश्वास पात्र भी है। हु लेटर मैरिज ग्रेशियानो, जिसकी शादी ग्रेशियानो से होती है। She is loyal and supportive of Portia, Portia के प्रति वफादार भी है, उसकी हमेशा सपोर्ट करती है, and helps with the legal proceedings during the trial scene. जो ट्रायल सीन है प्ले में, तो उसमें जो लीगल प्रोसीडिंग्स हैं जिसमें Portia एक वकील के रूप में थी, तो उसके क्लर्क के रूप में वहाँ उसकी मदद भी करती है।
जेसिका शाइलॉक्स डॉटर या Shylock की बेटी है, who runs away with Lorenzo, जो लोरेंजो के साथ भाग जाती है, एंड कन्वर्ट्स टू क्रिश्चियनिटी, और ये भी क्रिश्चियन बन जाती है। She struggles with her loyalty to her father and her love for Lorenzo. ये स्ट्रगल करती रहती है, एक तो अपनी लॉयल्टी अपने फादर के प्रति और अपने प्यार लोरेंजो के प्रति, भी किसको वो प्रेफरेंस दे, किसके साथ रहे या क्या करे या किस तरीके से अपनी समस्या का निदान करे। Overall, the male characters in the play are often driven by their desires for money, love और रिवेंज। तो हम देखते हैं इस प्ले में मेल कैरेक्टर्स जो हैं उसके अंदर मुख्य रूप से जो इच्छाएं हम देखते हैं वो या तो मनी के लिए हैं या प्यार के लिए या फिर बदले की भावना। वाइल द फीमेल कैरेक्टर्स, अगर हम फीमेल कैरेक्टर्स की बात करें, आर पोर्ट्रेट एज, उनको एज इंटेलिजेंट, करुणामयी, कंपैशनेट एंड रिसोर्सफुल, साधन संपन्न दिखाया गया है। The play challenges traditional gender roles, और इस प्ले में चैलेंज किया गया है ट्रेडिशनल रोल्स को। मीन्स जैसा सोसाइटी में ट्रेडिशनली जो मेल या फीमेल को जिस प्रकार के रोल अलाउड थे या काम अलाउड थे उसी तरीके के करते थे, परंतु इस प्ले में उससे थोड़ा बढ़ के दिखाया गया है जो इस तरीके के स्टेरियोटाइप्स थे, तो अब यहाँ उसको ब्रेक करते हैं Portia और Nerissa. Taking on roles typically reserved, वो वो वाले रोल करते हैं जो के केवल टिपिकली रिजर्व्ड थे for men in Shakespeare's time, Shakespeare के वक्त, सच एज लॉयर्स एंड जजेस, जो कि ये, अ, Portia और नेरिसा भी इस तरीके के रोल करते हैं। तो इस तरीके से उस टाइम के ट्रेडिशनल रोल्स को, स्टेरियोटाइप रोल्स को चैलेंज किया गया है इन प्लेज के माध्यम से। Thank you.